Hey guys welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में एकदम लेटेस्ट स्मार्ट वॉच का अनबॉक्सिंग और रिव्यू देने वाला हूं, जिसका नाम है fireboltt NUCLEUS। और इस वॉच के अंदर बिल्कुल एच टू एच डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, उसी के साथ कॉलिंग फीचर्स देखने को मिल जाता है। अगर बात करें बॉक्स की तो यहाँ पे इस टाइप से कुछ बॉक्स देखने को मिल जाएगा। पीछे की साइड में कुछ हाईलाइटेड फीचर्स दिए गए हैं। बाकी एक बार इसके बॉक्स को ओपन करके चेक करते हैं कि क्या क्या कंटेंट्स देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले बॉक्स को ओपन करते ही देखने को मिल जाएगी fireboltt NUCLEUS Smartwatch, जिसको बाद में चेक करेंगे। उसी के साथ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी इस स्मार्ट वॉच के लिए यूज़र मैनुअल। तो यूज़र मैनुअल इस टाइप से देखने को मिल जाएगी और इसको पढ़ के आराम से समझ सकते हो सारे फीचर्स वगैरह। उसी के साथ यहाँ पे वही सारे कार्ड देखने को मिलेंगे जो कि फायरबोल्ट के सारे प्रोडक्ट के साथ देखने को मिलते हैं, जैसे कि warranty card, book my show card, Gaana subscription और बोल्ट प्ले सब्सक्रिप्शन। और लास्ट में देखने को मिल जाएगा मैग्नेटिक टू पिन केबल। तो यहाँ पे मैग्नेटिक टू पिन चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा इस स्मार्ट वॉच के साथ और केबल की लेंथ भी अच्छी खासी है। सबसे पहले अगर बात करें बिल्ट और डिज़ाइन की तो बिल्ट के मामले में बहुत अच्छी रहने वाली है ये स्मार्ट वॉच। पूरी वॉच के अंदर पॉलीकार्बोनेट बिल्ड देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे बहुत प्रीमियम लुक्स आते हैं इस वॉच के। अगर बात करें क्राउन की तो क्राउन इस वॉच के अंदर वर्किंग होने वाला है। उसी के साथ इस साइड में स्पीकर और इस साइड में माइक्रोफोन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो ये भी एक कॉलिंग वॉच होने वाली है। उसी के साथ पीछे की साइड में कुछ सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे जिनको वीडियो में आगे टेस्ट करेंगे। और यहाँ पे रिमूवेबल स्ट्रैप्स का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा, यानी कि मार्केट से कोई भी स्ट्रैप्स परचेज करके लगा सकते हो। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी बहुत सही है और स्ट्रैप्स की क्वालिटी भी बहुत सही है। वॉच को मैंने बूट कर दिया है और वॉच को फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है दाफिट। और यहाँ पे ऐड अ डिवाइस पे क्लिक करना होगा और ऐड अ डिवाइस पे क्लिक करके यहाँ पे देखने को मिल जाएगा B S W zero five one. तो इसके ऊपर क्लिक करके वॉच को आराम से कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे विद इन सेकेंड्स ये स्मार्ट वॉच फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगी। डिस्प्ले की बात करें तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर 1.78 इंचेस का 368 बाय 448 पिक्सल्स रिजोल्यूशंस के साथ AMOLED डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत शानदार रहने वाली है। उसी के साथ इस वॉच के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी इस वॉच के अंदर कलर्स वगैरह बहुत पंची आते हैं। उसी के साथ अगर बात की जाए बेजल्स की तो इस वॉच के अंदर बिल्कुल मिनिमम बेजल्स देखने को मिलते हैं, बिल्कुल ना के बराबर बेजल्स देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल वॉच फेसेस वगैरह बहुत शानदार लगते हैं। उसी के साथ अगर बात करें ब्राइटनेस की तो पीक ब्राइटनेस पे इस स्मार्ट वॉच का डिस्प्ले डायरेक्ट सनलाइट में भी विजिबल हो जाता है और ओवरऑल ब्राइटनेस भी सही देखने को मिल जाती है। अगर बात करें यूआई की तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर नीचे की तरफ स्वाइप करके कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाता है और यहाँ पे एक फीचर बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा जो कि एक बार बता देता हूँ। तो ये है बेसिकली वाटर इजेक्शन वाला फीचर, जिसके अंदर यहाँ पे स्पीकर से एयर पास होती है और अगर आपके वॉच के स्पीकर के अंदर पानी चला जाए तो उसके लिए ये फीचर बहुत अच्छा है। और आजकल fireboltt की स्मार्ट वॉचेस के अंदर ये फीचर आने लग गया, जो कि पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगता है। उसी के साथ इसमें राइट की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पे इस टाइप से एप्लीकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएगी हनीकॉम्ब मोड के अंदर। और ओवरऑल अगर बात करें स्मूथनेस की तो बहुत स्मूथ डिस्प्ले, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसी के साथ इस वॉच का क्राउन वर्किंग रहने वाला है, तो यहाँ पे क्राउन को रोटेट करके जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो, जो कि बहुत सही है। और उसी के साथ अगर इसमें ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पे नोटिफिकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएगी और राइट की तरफ स्वाइप करके कुछ कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे सारे ही कंपोनेंट के अंदर ऊपर की तरफ स्वाइप करके सारा डेटा अच्छे से एक्सेस कर सकते हो और अपने हिसाब से कस्टमाइज्ड कंपोनेंट भी ऐड कर सकते हो। बाकी इस स्मार्ट वॉच के अंदर नॉर्मल क्राउन वगैरह को रोटेट करके वॉच फेसेस वगैरह भी चेंज कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे एक मेन्यू स्टाइल और देखने को मिल जाएगी, जो कि एक बार बता देता हूँ। तो अभी मैंने बताई थी हनीकॉम्ब मोड और अब एक बार लिस्ट व्यू भी बता देता हूँ। तो लिस्ट व्यू इस टाइप से देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे एप्लीकेशन वगैरह ढूंढना इजी रहता है। वॉच फेसेस की बात की जाए तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर इनबिल्ट सेवन वॉच फेसेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे वॉच फेस वन में एडिट पे क्लिक करके कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो। यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सिलेक्ट पिक्चर का। उसी के साथ यहाँ पे मोर पे क्लिक करके और भी बहुत सारे वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे इसके एप्लीकेशन के अंदर। तो ये वाले वॉच फेसेस भी इस वॉच के अंदर ऐड कर सकते हो। तो ओवरऑल वॉच फेसेस को लेके कोई कमी नहीं होने वाली है। अगर बात की जाए आईपी रेटिंग्स की तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर I P sixty seven की रेटिंग्स देखने को मिल जाती है और इसके अंदर वाटर इजेक्शन वाला भी ऑप्शन है। तो ओवरऑल अगर थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर बात करें कुछ एप्लीकेशंस की तो एक एक करके आप कुछ एप्लीकेशंस टेस्ट करना स्टार्ट कर देता है। सबसे पहले ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पेडोमीटर का और यहाँ पे आपको पूरा स्टेप्स वगैरह शो हो जाएंगे और एक्यूरेसी बहुत सही देखने को मिलती है। और उसके बाद यहाँ पे फोन कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और कॉन्टैक्ट्स के अंदर कोई भी एट कॉन्टैक्ट्स एप्लीकेशन से सिंक कर सकते हो। रिसेंट कॉल के अंदर कॉल लॉग्स देखने को मिल जाएंगे और डायल पैड पे किसी को भी कॉल्स वगैरह आराम से प्लेस कर सकते हो।
लिए एक दबाएं। To continue in English, press 2. Punjabi ਵਿੱਚ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ ਲਈ ਤਿੰਨ ਨੱਪੋ।
अगर बात करें स्पीकर क्वालिटी की तो मैंने इस पे दो तीन कॉल्स वगैरह अटेंड किए हैं और स्पीकर क्वालिटी अच्छी है, इंडोर में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आराम से कॉल्स वगैरह अटेंड कर सकते हो, पर आउटडोर में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हार्ट रेट सेंसर का और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने वॉच को नहीं पहना तो रीडिंग शो नहीं हुई। उसी के साथ इस वॉच के अंदर एकदम एक्यूरेट हार्ट रेट सेंसर देखने को मिल जाता है और यहाँ पे इसकी रीडिंग्स को मैंने ऑक्सीमीटर से कंपेयर किया है और ऑक्सीमीटर से रीडिंग मैच करती है तो हार्ट रेट सेंसर की एक्यूरेसी अच्छी है। उसी के साथ यहाँ पे स्लीप मॉनिटर देखने को मिल जाता है और इसके अंदर भी अच्छी एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है। 90 टू 95 परसेंट तक एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड करता है और प्रॉपर ग्राफ्स के अंदर डेटा शो हो जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे SpO2 का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और SpO2 की बात करें तो यहाँ पे डेडिकेटेड रेड लाइट सेंसर देखने को मिल जाता है और SpO2 की एक्यूरेसी भी बहुत शानदार आती है। उसी के साथ यहाँ पे एक्सरसाइज मोड्स के अंदर 120 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएँगे। तो ओवरऑल स्पोर्ट्स मोड की कोई कमी नहीं होने वाली है और कोई भी स्पोर्ट आराम से एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सरसाइज रिकॉर्ड्स का और इसके अंदर सारा डेटा वगैरह शो हो जाएगा। उसी के साथ मैसेजेस के अंदर फ़ोन के मैसेजेस वगैरह शो हो जाएँगे। वॉइस असिस्टेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और बेसिकली अगर आपके पास एंड्रॉयड है तो गूगल असिस्टेंट ऑन होगा और अगर आईओएस है तो सीरी फीचर एक्टिवेट होगा। तो इस टाइप से यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ इस वॉच के अंदर प्रीवियस सेवन डेज़ का वेदर शो हो जाएगा जिसको आराम से एक्सेस कर सकते हो। उसी के साथ ऑप्शन है रिमोट कैप्चर का और रिमोट कैप्चर भी इस वॉच के अंदर वर्किंग है। उसी के साथ यहाँ पे म्यूज़िक प्लेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो चलिए कुछ म्यूज़िक सुनते हैं।
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna.
तो यहाँ पे आपको अच्छी खासी स्पीकर क्वालिटी देखने को मिल जाएगी और म्यूज़िक वगैरह भी सुन सकते हो इस वॉच के अंदर। उसी के साथ यहाँ पे बेसिक से ऑप्शन देखने को मिल जाएँगे, जैसे कि अलार्म, उसी के साथ स्टॉप वॉच और टाइमर का। तो यहाँ पे अपने हिसाब से आप एक्सेस कर सकते हो। उसी के साथ फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग का ऑप्शन है और कैलकुलेटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और यहाँ पे कुछ भी कैलकुलेशन वगैरह आराम से कर सकते हो। उसी के साथ इस वॉच को एज अ फ्लैश लाइट भी यूज़ कर सकते हो और ये फीचर भी कभी कभी यूजफुल हो सकता है। उसी के साथ इसके एप्लीकेशन का बारकोड देखने को मिल जाएगा और अदर्स के अंदर यहाँ पे और भी ऑप्शन देखने को मिल जाएँगे। सबसे पहला ऑप्शन है डिस्प्ले का और इसके अंदर ऑटो स्लीप सेट कर सकते हो, मेन्यू स्टाइल चेक कर सकते हो, उसी के साथ ब्राइटनेस वगैरह भी एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। और उसके बाद है ऑप्शन डायल स्विच का और यहाँ से वॉच फेस चेंज कर सकते हो।
उसके बाद ऑप्शन है vibration, low power mode, theatre mode, phone call, call reset, always on display. Always on display के अंदर डिजिटल क्लॉक और एनालॉग क्लॉक दोनों का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ फाइंड फोन का फीचर है, सिस्टम है और अबाउट सेक्शन है। सिस्टम के अंदर बेसिक से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे जैसे कि रीस्टार्ट, पावर ऑफ, रीसेट का। तो बेसिकली यही सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो अब अगर लास्ट में बात करें कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन देने से पहले इस स्मार्ट वॉच का प्राइस बताना चाहूँगा जो कि है फोर थाउजेंड रुपीज़। और फोर थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है, क्योंकि डिस्प्ले अच्छा है, उसी के साथ यहाँ पे क्राउन वर्किंग देखने को मिल जाएगा, फीचर्स बहुत शानदार है, उसी के साथ हेल्थ फीचर्स की एक्यूरेसी बहुत अच्छी है और ओवरऑल लुकिंग वाइज भी बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। तो ओवरऑल अगर आपका बजट फोर थाउजेंड तक हो तो इस वॉच को ज़रूर से कंसिडर कर सकते हो। बाकी अभी अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे सेल आएगी तब हो सकता है ये वॉच थोड़ी सस्ती हो जाए। तो जब भी इसमें कुछ प्राइस ड्रॉप देखने को मिलेगा मैं कम्युनिटी पोस्ट ज़रूर से डाल दूंगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करके रखना और अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।